मुझे यह एहसास होने में थोड़ा समय लगा कि मेरे साथ जो हो रहा है वह आध्यात्मिक है मैं यह समझने लगा कि पवित्र परंपराओं और धर्म ग्रंथों में जिसे चरम अनुभूती कहा गया है वही मेरे साथ घटित हो रही है जो मैं अनुभव कर रहा था वह दरसल सबसे सुन्दर चीज है जो किसी इनसान के साथ हो सकती है पल-पल मेरे शरीर की हर कोशिका पर्मानंद से विभोर हो रही थी लोग बचपन की बढ़ाई इसलिए करते हैं क्योंकि एक बच्चा बेवजह हस सकता है और खुश रह सकता है लेकिन मैंने देखा कि वयस्क जीवन में भी किसी के लिए पर्मानंद में रहना संभव है यह हर इंसान के लिए है क्योंकि हम जो कुछ भी अनुभव करते हैं वह हमारे अंदर से ही घटित होता है मुझे एहसास होने लगा कि मेरे शरीर में बदलाव असल में मेरी पूरी आंतरिक सनरचना का पुनर गठन था मैं 12 साल की उम्र से हट योग का अभ्यास करता आ रहा था 13 साल तक किया गया वह योग इस समय फली भूत हुआ योग दर असल शरीर के पुनर निर्मान का तरीका है ताकि वह ज्यादा बड़े मकसद की पूर्ती कर सके मानव शरीर हाड मान्स के एक टुकड़े की तरह भी काम कर सकता है और स्रिष्टि के स्रोत के रूप में भी इंसान को ईश्वरी ये हस्ती में बदलने की एक पूरी तकनीक है मनुष्य की रीड हड्डियों की एक बेकार व्यवस्था भर नहीं है बलकि असल में यह ब्रह्मांड की घूरी है यह बस इस पर निर्भर करता है कि आप अपनी शारीरिक सनरचना को कैसे पुनरगठित करते हैं अपने मामले में मैंने शारीरिक तीवरता की स्थिती से आगे बरकर अपने शरीर को इस तरह से रखना सीख लिया जैसे कि वह हो ही नहीं इससे मेरा शारीरिक पहलू बहुत सहज हो गया पहले वह सारी तीवरता मेरे शरीर में थी लोग यह महसूस कर सकते थे कि अगर मैं किसी कमरे में घुसता तो इसका मतलब होता था कि कुछ करना है लेकिन अब मैंने अपने शरीर को अलग तरीके से रखना सीख लिया था और तब मुझे एहसास हुआ कि यह अनुभव जो मुझे हुआ है यही असल में योग है अस्तित्व और संपूर्ण जीवन के साथ एक्य और असीमता का अनुभव ही योग था मैं हर रोज जो सरल योग आसन किया करता था विशारीरिक चुस्ती के लिए थे या मैं ऐसा सोचता था लेकिन चामुंडी पहाडी के उस अनुभव के बाद मुझे एहसास हुआ कि जो मैं कर रहा था वह वास्तव में एक ऐसी प्रक्रिया थी जो मुझे एक ऐसे आयाम में पहुचा सकती थी जो भौतिक आयाम से बहुत परे था इसलिए मैं लोगों से कहता हूँ चाहे आप गलत कारणों से भी योग करें यह तब भी असर करता है हर इंसान के भीतर कुछ ऐसा है जो सीमाओं को ना पसंद करता है असीमित हो जाने की लालसा रखता है इंसान की प्रकरती ऐसी है कि हम जो अभी है हमेशा उससे कुछ ज्यादा होने की इच्छा रखते हैं इससे फर्क नहीं पहता कि हमने कितना हासिल किया है हम थोड़ा और ज्यादा होना चाहते हैं अगर हम इसे बारीकी से देखें, तो हमें एहसास होगा कि यह लालसा और ज्यादा पाने की नहीं, बल्कि सब कुछ पा लेने की है, हम सब असीम हो जाने की चाहत रखते हैं समस्या सिर्फ यह है कि हम इसे किस्तों में पाने की कोशिश कर रहे हैं कलपना कीजिए कि आप पांच फुट गुणा पांच फुट के किसी कमरे में बंध हैं यह चाहे कितना भी आराम देह क्यों न हो, आप इससे आजाद होने की इच्छा रखेंगे अगले दिन, अगर आपको उससे बड़े 10 फुट गुणा 10 फुट के कमरे में रख दिया जाए तो आप थोड़ी देर तो काफी अच्छा महसूस करेंगे लेकिन इससे आजाद होने की इच्छा जल्द ही लौट आएगी साफ है इससे फर्क नहीं पड़ता कि हम कितनी बड़ी सीमा तै करते हैं जिस पल आपको सीमा का बोध होता है उसे तोड़ने की इच्छा सहज ही उठ खड़ी होती है पूर्व के देशों में इस लालसा को सांस्कृतिक द्रिष्टिकोंड से इनसानी गतिविधियों और प्रयास का सर्वोच लक्ष माना गया है आजादी या मुक्ती या मोक्ष को हर इनसान की एक स्वाभाविक लालसा और चरम लक्ष के तौर पर देखा जाता है मगर इससे बेखबर होने के कारण हम इसे किस्तों में पाने की कोशिश करते हैं भले ही वह सत्ता, धन संपत्ती, प्रेम या घ्यान का संचय करने के जरिये ही क्यों न हो या आजकल वक्त काटने के सबसे पसंदीदा तरीके, खरीदारी के जरिये जिस पल मुझे यह एहसास हुआ कि इंसानी इच्छा किसी खास चीज के लिए नहीं, बलकि असीम विस्तार के लिए होती है मेरे अंदर एक तरह की सपश्टता आ गई जब मैंने देखा कि हर कोई इसमें सक्षम है, तो मेरे भीतर इसे साजह करने की स्वाभाविक चाहत पैदा हुई तब से मेरा लक्ष यही बन गया कि किसी भी तरह से इस अनुभव को दूसरे लोगों तक पहुंचाऊं ताकि वे यह समझ सकें कि आनंद, आजादी या असीमता की अवस्था से उन्हें वन्चित नहीं रखा जा सकता जब तक कि वे स्वयम जीवन के सहज उल्लास में रुकावट न बने चामुंडी पहाडी पर उस दोपहर के बाद से परमानंद की मेरी जो यह अवस्था है, यह न तो कोई दूर की संभावना है और नहीं कोरी कल्पना यह उन लोगों के लिए भी एक जीता जाकता सच है, जो इच्छुक हैं यह हर इंसान का जन्म सिद्ध अधिकार है यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, तो हमारा मनूबल बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ संदेश आप हमें देना चाहते हैं, तो वीडियो पर कमेंट कीजिए, धन्यवाद